प्रधानमंत्री narendra modi कैमरे के सामने भावुक हो गए तो गोदी मीडिया चाहता है इस पर दुखी हुआ जाए, क्योंकि इनके मालिकों का यार रो रहा है, इसलिए ये चाहते हैं आंसुओं की बारिश की जाए। मीडिया इतना बेशर्म और बिकाऊ ना हो चुका होता तो एक बार तो सोचता क्यों ना इस शख्स से सवाल किया जाए कि जब लोग तड़प तड़प कर दम तोड़ रहे थे तब आप कहाँ थे? अस्पताल बिना इलाज बिना बेवक्त मारे जा रहे थे तब आप कहाँ थे? दवाई और ऑक्सीजन पाने के लिए तरस रहे थे तब आप कहाँ थे? बंगाल में चुनावी रैलियां कर रहे थे, दीदी ओ दीदी कहकर किसी को छेड़ रहे थे, बचे कुचे बैंकों को बेच रहे थे, हजारों करोड़ का हवा महल बना रहे थे, चुनाव आयोग का गला दबा रहे थे या उसकी डोर घुमाकर उससे कठपुतली नाच करवा रहे थे। आखिर क्यों आप इतनी बेफिक्री और संवेदनहीनता दिखा रहे थे? क्या भूल गए ये आपके 130 करोड़ प्यारे भाइयों और बहनों की चीख पुकार है, या 130 करोड़ की आबादी को घटाकर वापस 125 करोड़ करने का प्लान बना रहे थे? लाखों तो कब के गंवा चुके हैं अपनी जान, क्या आप करोड़ों के मर जाने का इंतजार कर रहे थे? आबादी को आप समझते हैं भारी बोझ, क्या उसमें से हल्का सा बोझ उतार देना चाहते थे? क्योंकि मिल रहे हैं ऐसे सबूत जिससे आप पर नरसंहार के आरोप लग रहे हैं। महामारी के इस दौर में आपने हजारों मीट्रिक टन ऑक्सीजन विदेशों में क्यों भेज दिया? देश में लोग जिस वैक्सीन के लिए तरस रहे हैं उन्हें आपने कम ज़रूरतमंद देशों में क्यों भेज दिया? जिन्होंने वैक्सीन, अस्पताल और इलाज की कमी पर सवाल उठाए उन्हें जेल क्यों भेज दिया? वैसे तो आम आदमी भी बेहद मतलबी है आपकी ही तरह, मगर मजबूरी में अब आपसे सवाल कर रहा है, क्योंकि जिसे मिली थी सवाल करने की जिम्मेदारी वो मीडिया तो आपको दंडवत प्रणाम कर रहा है। रिपोर्टर लाशों के ढेर पर खड़े होकर रिपोर्टिंग कर रहा है और एंकर आपकी सरकार के गुणगान कर रहा है।